नमस्कार, welcome to AK Organic. तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे inductive effect के बारे में, जिसे हम I effect भी बोलते हैं। इसके साथ साथ inductive effect को ट्रांसमिशन इफेक्ट भी बोला जाता है, यानी कि टी इफेक्ट। कुछ टॉपिक्स हैं Organic Chemistry में, जैसे inductive effect हो गया, hyper conjugation, mesomeric effect, resonance का पार्ट, और इसके साथ साथ टोटोमेरिज्म। ये सब जो है Organic Chemistry के टूल्स हैं। अगर एक बार आपने इन सबको अच्छे से समझ लिया तो ये जो है मोस्टली ऑर्गेनिक केमिकल रिएक्शन में किस तरह के प्रोडक्ट बनते हैं, इसमें आपकी हेल्प करता है हर बार। तो देखिए inductive effect में हम क्या करेंगे आज, इसके इंट्रो पार्ट, डेफिनेशन, टाइप्स कौन कौन से हैं इसके, characteristics क्या है inductive effect के, शुरू करते हैं। देखो सैचुरेटेड कार्बन चेन जो है वो नॉन पोलर होती है, उसमें पोलैरिटी नहीं होती। और अगर उस सैचुरेटेड कार्बन चेन में मैं एक एंड पे कोई इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम अटैच कर दूं, उसमें उस पे उससे क्या होता है, जो ये इलेक्ट्रॉन है सिग्मा बॉन्ड के, ये डिस्प्लेस हो जाते हैं टुवर्ड्स इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम। उसकी वजह से क्या होता है कि इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम के पास डेल्टा नेगेटिव चार्ज आ जाता है, और जिस कार्बन से, मतलब जो कार्बन और फ्लोरीन के बीच में बॉन्ड है, तो इस कार्बन के पास आ जाता है डेल्टा पॉजिटिव चार्ज। ठीक है, तो ये डिस्प्लेसमेंट होती है सिग्मा इलेक्ट्रॉन्स की टुवर्ड्स मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम। अब ये जो है इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो गया, अब तो ये जो है अपने पास वाले कार्बन से लेता है इलेक्ट्रॉन, ये जो सीसी बॉन्ड से इलेक्ट्रॉन्स लेता है, तो इसके पास डबल डेल्टा पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। और ऐसे ही ये नेक्स्ट वाले से लेता है ट्रिपल डेल्टा पॉजिटिव चार्ज। अब आपको लग रहा होगा कि जब इसने इलेक्ट्रॉन्स को लिया, सिग्मा इलेक्ट्रॉन्स को डिस्प्लेस किया इस बॉन्ड से, फ्लोरीन ने अपनी तरफ अट्रैक्ट किया, तो इसके पास डेल्टा नेगेटिव, इसके पास डेल्टा पॉजिटिव, और इसने इस कार्बन से लिए इलेक्ट्रॉन्स, तो जो है डबल डेल्टा पॉजिटिव, मतलब इस पे ज़्यादा चार्ज आ गया। बट ऐसा नहीं है। अब इस इस चीज़ को इस तरीके से समझो कि डबल डेल्टा पॉजिटिव जो है वो डेल्टा पॉजिटिव से कम चार्ज है और ट्रिपल डेल्टा पॉजिटिव फर्दर कम चार्ज है। ये कैसे है कि अगर मान लिया इसके ऊपर 0.1 पॉजिटिव चार्ज आया, ठीक है, तो इसके बाद डबल डेल्टा पॉजिटिव मतलब 0.1 मल्टीप्लाई विद 0.1 यानी कि 0.01, और ट्रिपल डेल्टा पॉजिटिव यानी कि 0.1 को तीन बार गुना करो आप, तो कितना आएगा 0.001, यानी कि और कम पॉजिटिव चार्ज। तो इसे ऐसे समझो आप। तो ये देखो, अब ये जो है along the saturated carbon chain चलता है, लेकिन दो कार्बन के बाद इसका इफेक्ट नेग्लिजिबल माना जाता है, यानी कि हम inductive effect को कंसीडर करते हैं सिर्फ दो कार्बन तक, जिस कार्बन से ये हमारा सब्सटीट्यूएंट या हेटेरो एटम अटैच है, और इससे फर्दर कार्बन तक, क्योंकि उसके बाद जो है बहुत कम हो जाता है ये चार्ज, तो इसलिए हम इसे नेग्लिजिबल मानते हैं। तो देखो डिफाइन कैसे करते हैं हम इसे inductive effect को। The displacement of sigma electrons, sigma electrons along a saturated chain of carbon atoms due to the presence of a polar covalent bond in it. ठीक है, अब देखो ये तो नॉन पोलर थी, लेकिन फ्लोरीन की वजह से ये बॉन्ड जो है पोलर होगी, ठीक है, पोलर होगी तो ऑब्वियसली ये इलेक्ट्रोनेगेटिव है, इलेक्ट्रॉन्स को अट्रैक्ट करेगा और जो है चार्जेस इसके ऊपर डेवलप होंगे। तो ये है inductive effect की डेफिनेशन। इसके टाइप्स पे आते हैं तो अब देखो डिपेंड करता है कि जो हेटेरो एटम या सब्स्टिट्यूएंट अटैच है वो कैसा है। अगर हेटेरो एटम अटैच जो है वो ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, एक्स, एक्स में फ्लोरीन आ सकता है, क्लोरीन आ सकता है, ब्रोमीन आ सकता है, आयोडीन आ सकता है, ठीक है। अगर ये एक्स जो है यानी कि जो हेटेरो एटम अटैच है वो ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, ऑक्सीजन हो सकता है, नाइट्रोजन हो सकता है, एन एस टू हो सकता है ग्रुप, नाइट्रो ग्रुप हो सकता है, ठीक है। अगर ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो वो अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन्स को खींचेगा, इसके ऊपर डेल्टा नेगेटिव चार्ज, फिर डेल्टा पॉजिटिव चार्ज आएगा। तो जब हेटेरो एटम या फिर substituent attach to the carbon chain is more electronegative than carbon और इज इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग, जैसे कि नाइट्रो ग्रुप है इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग है, साइनो ग्रुप है इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग है, ठीक है, यानी कि हेटेरो एटम ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव हो या फिर इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग कैरेक्टर का हो, उस केस में हम inductive effect को बोलते हैं माइनस I effect, ठीक है। और देखो अब डिपेंड करता है कि कब किस केस में जो है ये सैचुरेटेड कार्बन चेन से ये जो हेटेरो एटम या सब्स्टिट्यूएंट है ये इलेक्ट्रॉन को खींचेगा। अब ये जो सब्स्टिट्यूएंट है अगर इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, मतलब इलेक्ट्रॉन डेंसिटी काफी कम है, तो ऑब्वियसली इलेक्ट्रॉन को खींचेगा ये कार्बन चेन से, ठीक है। तो सबसे पहले ये जो ऑर्डर लिख रखा है देखो inductive effect का, वेरियस सब्स्टिट्यूएंट्स हैं और हेटेरो एटम्स हैं जिनके डिक्रीजिंग ऑर्डर में जो है inductive effect को लिख रखा है, माइनस I effect को। तो सबसे पहले देखो सीरीज में है जिनके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है, उसके बाद है nitro group, then cyano, carboxylic acid, fluorine, chlorine, bromine, iodine, तो ये है इसका कंप्लीट सीरीज, ठीक है। और अगर अब ये जो हेटेरो एटम अटैच किया है ये लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव हो, यानी कि अब जैसे एग्जांपल के लिए ऑर्गेनोमेटेलिक रिएजेंट्स होते हैं हमारे पास, और ग्रिग्नार्ड रिएजेंट ले लो आप, आर एम जी एक्स, तो उसमें जो कार्बन है यानी कि आर पार्ट, जो ये हाइड्रोकार्बन पार्ट है, ये कार्बन जो है मैग्नीशियम से अटैच है, मेटल से अटैच है बेसिकली, ठीक है। तो इस केस में ये मैग्नीशियम जो है वो इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर का होता है, यानी कि कार्बन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है, मैग्नीशियम कम इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है। उस वजह से उस केस में जो है, अब यहाँ जो मान लिया एक्स ही कोई सब्स्टिट्यूएंट है जो कि लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है, उस केस में डेल्टा नेगेटिव आएगा कार्बन के ऊपर और इस सब्स्टिट्यूएंट के ऊपर आएगा डेल्टा पॉजिटिव चार्ज, ठीक है। इस तरह के केसेस में जिसमें हेटेरो एटम और substituent attach to the carbon chain is less electronegative than carbon और इज इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग और रिलीजिंग, यानी कि इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा कार्बन चेन को, उस केस में जो है हम इसे बोलते हैं प्लस I effect. तो इलेक्ट्रॉन डोनेट कब करेगा कोई सब्स्टिट्यूएंट, जब उसके पास इलेक्ट्रॉन हो, यानी कि नेगेटिव चार्ज हो। तो ये सीरीज में जैसे नेगेटिव चार्ज लिख रखा है, उसके बाद ये सीरीज है टर्शरी ग्रुप जो है वो ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग होता है, देन सेकेंड टर्शरी के बाद सेकेंडरी, देन प्राइमरी और देन मेथिल ग्रुप जो है सीरीज में आता है उसके बाद, ठीक है। तो इसका रीज़न क्या है कि टर्शरी पहले क्यों आता है, फिर सेकेंडरी क्यों, फिर प्राइमरी क्यों? इसका रीज़न है हाइपर कंजुगेशन। आने वाली हाइपर कंजुगेशन की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ये कैसे होता है, ठीक है। इस केस में ये है, इसमें सभी मेटल्स भी आ सकते हैं, और क्योंकि उनकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कार्बन से कम होती है, जिसकी वजह से कार्बन जो है उनसे इलेक्ट्रॉन जो है अपनी तरफ डिस्प्लेस करता है इस कार्बन की तरफ, तो इसे बोलते हैं हम +I effect. अब इसके characteristics पे आते हैं हम कि कौन कौन से characteristics हैं inductive effect के। अब देखो, हमने डिस्प्लेसमेंट ऑफ सिग्मा इलेक्ट्रॉन्स के बारे में देखा, तो only displacement of sigma electrons takes place and it occurs in polar covalent sigma bonds. यानी कि कोवलेंट जो सिग्मा बॉन्ड्स है ना, पोलर बॉन्ड्स है, उन्हीं में जो है ये पॉसिबल है, और इसमें सिर्फ डिस्प्लेसमेंट होगी सिग्मा इलेक्ट्रॉन्स की। इसके साथ साथ inductive effect जो है एक परमानेंट इफेक्ट है और इसे रिवर्स नहीं किया जा सकता। Inductive effect जो है डिक्रीज करता है as the distance between carbon atom and attach electron donating और विड्रॉइंग ग्रुप इंक्रीजेज। जैसे जैसे अब जैसे हेटेरो एटम मैंने लिया था इलेक्ट्रोनेगेटिव, यहाँ डेल्टा पॉजिटिव दिखाया था, double delta positive, triple delta positive, तो जैसे जैसे डिस्टेंस इंक्रीज हो रहा है between carbon atom and attached electron donating and withdrawing group, ठीक है, इसके बीच में और इन कार्बन के बीच में डिस्टेंस इंक्रीज हो रहा है, वैसे वैसे inductive effect कम होता जा रहा है। और हम कंसीडर कहाँ तक करते हैं, दो कार्बन तक, तीसरे पे हम नेग्लिजिबल मान लेते हैं। अब देखो आगे, displace electron do not leave their orbital. अब यहां से देखो इस बॉन्ड से डिस्प्लेस हुए इलेक्ट्रॉन नेगेटिव एटम की तरफ, ये वाले जो इलेक्ट्रॉन है sigma electrons, only little distortion of the orbital occurs which causes polarization of covalent bond. यानी कि ये जो इलेक्ट्रॉन है ये डिस्प्लेस होते हैं लेकिन अपने ऑर्बिटल से डिस्प्लेस नहीं होते, ये इनमें पोलराइजेशन हो जाता है, इसकी तरफ मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम की तरफ जो है डिस्प्लेस हो जाते हैं। इसे ऐसे समझो कि सिमेट्रिकल जो सिग्मा ऑर्बिटल है वो ऐसे होता है जैसे कार्बन कार्बन के बीच में बॉन्ड है तो ये सिमेट्रिकल सिग्मा ऑर्बिटल है जो कि नॉन पोलर है। लेकिन जब पोलर की बात हम करते हैं उसमें जो है डिस्टोर्टेड हो जाता है सिग्मा ऑर्बिटल, क्योंकि जो ये सिमेट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक डिस्ट्रीब्यूशन है ये वाली, ये जो है डिस्टोर्ट होके इस तरह की हो जाती है कि इलेक्ट्रॉन क्लाउड जो है मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम की तरफ शिफ्ट हो जाता है, ठीक है। तो ये जो है कि डिस्प्लेस इलेक्ट्रॉन जो है लीव नहीं करते अपने ऑर्बिटल को, सिर्फ उसमें ऑर्बिटल में डिस्टोर्शन हो जाता है। इसके साथ साथ जो डिफरेंट एटम्स हैं और ग्रुप्स हैं वो पोलराइज, इस चीज को हम बोलते हैं पोलराइजेशन, ठीक है। अब डिफरेंट एटम्स और ग्रुप ऑफ एटम्स जो हैं डिफरेंट पोलराइजेशन कर सकते हैं कोवलेंट बॉन्ड की टू डिफरेंट एक्सटेंट।
डिपेंड करता है ना कि उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कितनी होगी, जितनी ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी उतना ज़्यादा डिस्टॉर्ट वो करेगा। तो ये डिपेंड करता है कि एटम और ग्रुप ऑफ एटम जो अटैच है कार्बन चेन से वो किस तरह के हैं। तो ये था इसके inductive effect के बारे में, इसकी डेफिनेशन, टाइप्स और characteristics ऑफ inductive effect. अगर आपको हमारा ये आज का वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो then like, share and subscribe AK Organic. तो मिलते हैं Organic Chemistry के आने वाली नई videos में, तब तक के लिए take care, be healthy, be safe.